जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम चर्चा करेंगे कि आम के पौधे लगाने का सबसे बेस्ट मौसम कौन सा है। और कभी भी आप नर्सरी में आम के पौधा खरीदने जाएँ तो आपको किन बातों का ध्यान देना चाहिए। मैं अपने नर्सरी के कुछ आम के पौधे का उदाहरण लेके मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूँगा कि आपको किस तरह के पौधा लेना चाहिए। चलिए तो हम आप पहले अपने नर्सरी के कुछ पौधे को आपको दिखाते हैं। फ्रेंड्स, आप मेरे नर्सरी के कुछ पौधे आप देख रहे हैं। ये देखिए, मैं नर्सरी के जो पौधे हैं इसी साल ग्राफ्टिंग किए गए पौधे हैं। अब एक मैं पौधा दिखा रहा हूँ, जैसे आप इस पौधे को देखिए, ये पौधा, इस पौधे का इसी साल ग्राफ्टिंग किया है और ये ग्राफ्टिंग बिल्कुल सक्सेसफुल हो गया है। अब इधर भी एक पौधा देख सकते हैं, इस पौधे का ग्राफ्टिंग बिल्कुल सक्सेसफुल हो गया। और आप जब भी कभी नर्सरी में पौधा खरीदने जाए तो सबसे पहले आप ग्राफ्टिंग का ध्यान दें। जो पौधे का ग्राफ्टिंग उसके ज़मीन से कम से कम तीन फीट के अंदर ग्राफ्टिंग हो जाता है तो वो उस ग्राफ्टिंग को अच्छा माना जाता है। क्योंकि कई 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 पौधे में हम देखिएगा ग्राफ्टिंग छः सात फीट के ऊपर किया जाता है पौधे में। मान लीजिए छः फीट के या सात फीट के ऊपर ग्राफ्टिंग किया जाता है तो उन पौधों में कुछ डर रहता है कि आंधी पानी में अधिक टूटने का। तो अब जब भी कोई भी नर्सरी जाए तो इन बात का ध्यान दें कि ज़मीन से कम से कम तीन फीट के अंदर उस पौधे का ग्राफ्टिंग किया गया है। जैसे कि मेरा सारे पौधे देख रहे हैं आप, ये सब पौधे हैं दो से तीन फीट के अंदर ये सारे ग्राफ्टिंग किए गए हैं। और दूसरी चीज़ की आप जब भी पौधा खरीदें तो आप साढ़े छः फीट या सात फीट का ही पौधा ले, उससे अधिक पौधा ना ले। जैसे मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये पौधा साढ़े छः फीट छः फीट के आसपास का पौधा है, मैं दिखा रहा हूँ आपको। अब देख सकते हैं ये पौधा छः फीट, साढ़े छः फीट के आसपास का पौधा है। अब जब भी पौधा लेने की कोशिश करें तो पौधा सात फीट के आसपास की होता होना चाहिए। मतलब सात फीट से अधिक या आठ फीट, नौ फीट का पौधा ना लेने की कोशिश करें, क्योंकि जो पौधा होते हैं जो से जो मिट्टी में लगे हुए होते हैं, जैसे ये पौधा देख रहे हैं आप मिट्टी में लगा हुआ है, इसकी जड़ें भी इधर उधर चारों तरफ फैली हुई है, तो ये जो मिट्टी खोद के निकाला जाएगा तो इसकी जड़ें भी कटती है। तो अगर थोड़ा सा पतला पौधा रहेगा, अगर छः फीट साढ़े छः फीट का जिस इस तरह का पौधा, तो इसकी जड़ें कम करती है और ये इसका मिट्टी में लगने का अधिक चांस रहता है और ये मतलब बहुत जल्दी अपने आप को इम्प्रूव कर लेती है पौधा है। लेकिन मोटा पौधा है तो वो थोड़ी टाइम लेती है। और दूसरी चीज़ की आप कोशिश करें कि जो पॉली बैग वाले पौधा होता है या गमले वाले पौधा होता है, इस तरह की पौधा आप ले सकते हैं। लेकिन उनमें भी क्या होता है कि कई कई बार होता है कि कई नर्सरी वाले कई दूसरे जगह से पौधा मंगा के और मतलब वो पौधा वो पौधा पहले मिट्टी में होती है, फिर उसे आप उसको गमले में सेट करके रखते हैं, वही पौधा आपको गमले के बोल के आपको दे देते हैं। तो इस तरह पौधे से बचना है आपको। और अगर वो पौधा प्रॉपर बचपन से या मतलब पौधा एक साल से ही पॉली बैग में है या गमले में है तो उस तरह से उस तरह का पौधा आप ले सकते हैं, वो पौधा सही रहता है। और क्या होता है कि जो पॉली बैग या गमले में पौधे होते हैं, उसकी जड़ें सार, सारी जड़ें मतलब गमले के अंदर हो, ही होती है। एक आध पौधे जड़ें इधर उधर निकलती है, बाकी सारे सारी जड़ें मतलब गमले के अंदर ही होती है। तो वो पौधा मरने का कम चांस रहता है और जैसे ही मिट्टी में लगता है वो सारे जड़ें इधर उधर फैलने लगती है और पौधा अधिक तेज़ी से बढ़ता है। तो इन बातों का आप ध्यान दीजिएगा। जब भी नर्सरी से ले तो इन बातों का पूछ लीजिएगा कि ये पौधा मतलब कब से गमले में लगाया गया है या प्रॉपर गमले में रेडी हुआ है कि नहीं, इन बातों का ध्यान दें। अधिकतर जो बड़े पौधे होते हैं छः फीट के, सात फीट के, आठ फीट के पौधे, तो वो गमले में प्रॉपर तैयार नहीं होते हैं, क्योंकि आप आप भी खुद सोच सकते हैं कि छः या सात फीट के पौधे वो छोटे से गमले में कैसे उतना मतलब दो से तीन साल में उतना बड़े हो जाएँगे। तो ये सब आप अपने से खुद से ध्यान दे सकते हैं। जब भी आप नर्सरी में पौधा खरीदने जाइएगा तो आपको वहाँ बहुत सारे पौधे ऐसे भी दिखते हैं जो धान के पुआल में बांधे हुए होते हैं। उसकी जो मिट्टी होती है जड़ों की, वो धान की पुआल में बांधे हुई होती है। तो आप इस बात को समझ लीजिए वो पौधा किस तरह का होता है। मैं अपने नर्सरी के कुछ पौधे देखा, वो समझाने का आपको कोशिश करता हूँ। जैसे मान लीजिए ये पौधा है, ये पौधा कोई खरीदने जाएगा तो मेरा ये ये जो पौधा है ये प्रॉपर मिट्टी में लगा हुआ है, तो इसे इसके चारों तरफ से मिट्टी को खोद के इस पौधे को आपको धान के पुआल में बाँध के दिया जाता है। अब समझिए ये पौधा किस तरह होता है। ये ये जो धान के पुआल वाले पौधे होते हैं, इन्हें आप अधिक दूरी तक नहीं ले जा सकते हैं, लेकिन ये प्रॉपर मतलब आपको मिट्टी में लगा, खेतों में लगाने के लिए, बगीचा लगाने के लिए बिल्कुल सही होता है। ये नहीं कि अभी ये पौधा ले जाइएगा तो मर जाएगा या कुछ होगा या प्रॉपर वृद्धि नहीं होता, ऐसा कुछ नहीं है। ये प्रॉपर विकास करता है और वृद्धि होता है। मेरे पास पॉली बैग वाले भी पौधे हैं और मतलब ये मिट्टी में लगे हुए पौधे हैं। तो आप जो धान के पुआल में बांधा हुआ पौधा होता है, वो क्या होता है कि आप उस पौधे को अधिक दूर तक नहीं ले जा सकते हैं। जैसे किसी को 200 किलोमीटर, 100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर, 500 किलोमीटर ले जाना है तो उस मतलब वो पुआल वाले पौधे का आप दूर नहीं ले जा सकते हैं। वो क्या होता है कि पुआल जो बहाना हुआ होता है उसे सूत्री से बहाना जाता है, तो वो क्या होता है कि वो मतलब उसका जो मिट्टी बहन उछलने से वो झड़ता है थोड़ा सा और मिट्टी फट जाने के कारण उस पौधे को मरने का अधिक चांस रहता है। जो पुआल वाले पौधे होते हैं वो आप मतलब नर्सरी से कम से कम 50 किलोमीटर के आसपास आपका घर है तो थोड़ा सावधानी से ले जाएँ और अच्छे से लगा दे तो वो पौधे भी बिल्कुल सही होते हैं और अच्छे विकास करते हैं। मेरे नर्सरी में जो अब सारे बड़े पौधे देख रहे हैं, ये सारे पौधे जो पुआल में बांधा हुआ पौधा होता है वही सारे पौधे हैं। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल सक्सेसफुल है और इन्हीं पौधे से हमने ग्राफ्टिंग की है। आप देख सकते हैं सारे पौधे बिल्कुल सक्सेसफुल है, लेकिन अब दूरी का हमेशा ध्यान दें और उन पौधे को ले जाने समय अच्छे से ले जाएं।
अभी आप समझ ही चुके होंगे कि आप जब भी नर्सरी जाएँ तो आम के पौधे किस तरह से लेना चाहिए, किस साइज़ का लेना चाहिए, पॉली बैग वाले पौधे लेना चाहिए या धान के गभोरी वाले पौधे लेना चाहिए, इनमें क्या हानि और नुकसान है आप समझ ही चुके होंगे। चलिए हम अब बात करते हैं कि आप आम के पौधे किस मौसम में लगा सकते हैं, कौन सा मौसम बेस्ट है। जिन्हें एक दो आम के पौधे लगाना है वो किसी भी मौसम में आम के पौधे लगा सकते हैं, थोड़ा अच्छे से केयर करने के बाद वो पौधे लग जाते हैं। लेकिन जिन्हें आम का अधिक पौधा लगाना है या बागवानी करना है, उनके लिए सबसे अच्छा बेस्ट मौसम बरसात का मौसम होता है, जून जुलाई का मौसम होता है। उस समय क्या होता है कि पौधे लगाने के बाद उसकी जड़ें बहुत तेज़ी से फैलती है, उसमें पानी मिलता है। लेकिन आप ध्यान दें कि बरसात के मौसम में जब भी आप पौधा लगाएँ तो उसके पौधा के जड़ के पास पानी नहीं जमना चाहिए। और पौधा लगाने समय किसी भी प्रकार खाद का प्रयोग ना, रासायनिक खाद का प्रयोग ना करें। अगर आपके पास सड़ा हुआ गोबर खाद है तो उसका प्रयोग कर सकते हैं। और सेकेंड मौसम होता है कि सर्दियों का मौसम या दिसंबर के समय जब धान कटने लगता है, आपके खेतों से पानी हट जाती है, तो उस समय आप पौधा लगा सकते हैं। उन खेतों में इस समय लगा सकते हैं जिन खेतों में बरसात के समय में पानी जमा हो, हो, हो जाता है। सर्दी के मौसम में उन खेतों में आप लगा सकते हैं। एक बार पौधा लग जाए तो उसमें अगर कुछ दिन पानी भी खड़ा हो जाने से पौधा नहीं मरता है। तो जिन खेतों में पानी खड़ा हो जाता है उन पौधों में सर्दियों के मौसम में दिसंबर में या जनवरी में आप उन खेतों में आसानी पूर्वक आप पौधा लगा सकते हैं। और अगर आपका खेत ऊंचा खेत है जिसमें पानी नहीं जमता तो जून जुलाई के मौसम में आप पौधा लगाइए, सबसे बेस्ट रहेगा। उस समय पौधे का विकास भी बहुत तेज़ी से होता है। और इस वीडियो में दी गई जानकारी के अलावा अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, हम हम हंड्रेड परसेंट आपको रिप्लाई करेंगे। अगर अगर आप अपने तरफ से कोई सुझाव भी देना चाहते हैं तो मुझे मैसेज मैसेज कर सकते हैं। और और कई बार कई लोग मतलब ऑनलाइन पौधे का डिमांड करते हैं, तो हम अभी ऑनलाइन पौधा नहीं बेच रहे हैं। जितने मेरे पास पौधे हैं, जो बड़े पौधे हैं, ऑनलाइन जाने में बहुत प्रॉब्लम होगा, इसलिए हम ऑनलाइन नहीं बेच रहे हैं। आपको जो भी पौधा चाहिए मेरे नर्सरी से आप आके ले जा सकते हैं। जय हिंद फ्रेंड्स।